समस्कार अदाब सच्वेकाल और सलाम दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूँ ताज महल के बारे में और ताज महल की खुपियों के बारे में क्या खासियत है ताज महल की कि ये बहुत ही ज़्यादा अट्रेक्शन का कारक बन जाता है जब कोई टूरिस्ट हमारे देश में आते हैं और क्यों बार बार हम सभी लोग ताज महल को ही सामने प्रोजेक्ट जादा करते हैं कि वो जादा लोगों को लुभाए और वर्ल्ड बेस्ट मॉन्यूमेंट के रूप में सब के सामने निकर कर आए ताज महल वैसे देखा जाए तो ताज जो महल्य भी कहा जाता था कुछ लोग इसमें शिव मंदिर के होने की भी संभावना व्यक्त करते हैं पर मेरा विश्या इस वक्त कुछ भी कॉंट्रवर्शल बात करने का नहीं है मैं सिर्फ वास्तू के ग्यान से इस बात को देखना चाहता हूँ कि क्या खूबी है कि ये इतना सारा revenue create करता है क्या कारण है कि एक ऐसे शहर में जहां और कुछ भी नहीं है पर लोग ताज महल को देखने दूर दूर से पहुँच जाते हैं क्या उसका architecture है और क्या वाकई में आप सभी लोगों को ये भी लगता है कि एक मातर ऐसा architecture है दुनिया का जो बहुत खूबसूरत है जब हम बात करते हैं मंदिरों की तो मुझे personal thought पर ऐसा नहीं लगता कि मंदिरों से ज़ादा खूबसूरत कोई भी architecture भारत या पुरी देश में देखने को मिल सकता है क्योंकि जो detailing वहाँ है जिस तरीके से उसमें काम किया गया है वो next to impossible है और उसकी भी एक series में जल्दी आप सभी लोगों के साथ में सांजी करने वाला हूँ तो मंदिर क्यों important होते हैं कैसे important होते हैं और क्यों उनका architecture इतना खूबसूरत है और किस कारण से वो लोगों को same way में नहीं लुबाते उसके पीछे भी एक वास्तू का reason है तो हम सर्फ बात temple की नहीं करते हुए ताज महल की करेंगे कि ताज महल जो है वो किस तरीके से इतना खूबसूरती से लोगों को लुबाता है हमारे देश में आकरशन का कारण बनता है और बेहत खूबसूरती से इसको बनाया गया है इसमें वास्तू के नाम पर एक एक चीज़ को बहुत बारीकी से देखा गया है हर एक चीज़ को चाहे वो इसकी लोकेशन हो चाहे वो इसकी लैंड एनरजीज हो और चाहे वो इसकी बनावट हो और सबसे खूबसूरत बात जो लोग एक टिपिकल एंशियंट ओल एज वास्तू में यकीन करते हैं उनके मुँपर भी एक बहुत बड़ी चीज़ को समझाता है ये कि वास्तू सिर्फ हलके और भारी होने का नाम नहीं है वास्तू बहुत डिटेलिंग में काम करता है अलग लग तरीके से काम करता है और तब जाकर आपको बेहद अच्छे रिजर्ट दे देता है अब बात करते हैं ताज महल की के स्टडी के बारे में तो अब आप देख सकते हैं कि मेरे पीछे ताज महल को मैंने टूडी लेओप पर ग्रिड करकर आप सभी के सामने रखा है ताज महल का जो आर्किटेक्ट्र पॉइंट ऑफ व्यू है उसमें वास्तो की आयादी को डिवाइन प्रपोशन को कोल्डन रेशियो को हर चीज को बहुत खूबसूरती से रखा गया है एक साइन्स को सिर्फ ये यूज नहीं करते आज हम उसके मोडन आर्किटेक्ट्र की या डिवाइन प्रपोशन की बात नहीं करते कि किस तरीके से उसके रेशियो के बारे में एक गेट से वो दिख जाए दूर से वो छोटा सा दिख जाए इस तरीके से उसको बनाया गया है हर चीज एक वबास्तू के तरीके से वहाँ पर गड़ी गई है, वहाँ पर रखी गई है पर मैं सिरफ आपको ग्रिड करते हुए ताज महल की खूबियों के बारे में बताने वाला हूँ कि कहा किस चीज को प्लान किया गया और क्यों वो इतना सुन्दर और आप सभी लोगों को लुभाता है ताज महल जब आप इस पूरी ग्रिडिंग को देखते हो तो आप यह पाएंगे कि ताज महल से जो यमना जा रही है वो नौर्थ साइड से जाती है जब आप इसको उप्रेड विकर होगे तो यह जो यमना जाती है वो North Side से जाती है और आप सभी लोग जिन लोगों ने हमारा Free Beginner वास्तू कोर्स किया है उसभी लोगों ने यह अनुभव किया होगा मैंने उनको बताया भी है कि जो North दिशा है वो जल तक्तो की दिशा है और जब हम नदियों की बात करने लगते हैं ये बिल्ट करती है Connections और ऐसे Connections जो आपको Business ला कर देते हैं तो ताज महल बन गया North में नदी होने के कारण एक Business Opportunity Revenue Generation का कारण और उसने लोगों को दूर दूर से Connect किया क्योंकि पानी ही एक ऐसी मातर पूरी धरती पर चीज़ है और तभी उसने बहुत सारी चीज़ों को अच्छे से जोड़कर भी रखा और Revenue का Source भी Create करते गए As in Opportunities को लाते हुए ग्राहत को यहाँ पर लाते हुए अब बात करते हैं Basic की जो हम Basic की बात करते हैं जाद तर लोग यह कहते हैं कि जो आपका Front होता है या जो Back होता है वो North में Open होना चाहिए South में Open नहीं होना चाहिए और यह गलत है वास्तू के हिसाब से North, South, East, West कोई भी दिशा को जब आप लेते हो तो उसमें दो Rules लगते हैं एक होता है Plot का Rule एक होता है Constructed का Rule जब आप इस चारों दिशा इक्वल छोडने की बात करते हो या South को ज़्यादा खुला छोडने की बात करते हो तब सिर्फ और सिर्फ Constructed की बात करी आती है तो ताज मेल का Constructed होता है ये उसके बाद एक और सेमी Constructed है जहांपर Tom बना हुआ है जहांपर मकबरा बना हुआ है लेकिन इन पूरी जगाओं को Count किया जाता है Non-Constructed में और फिर उसका Grid लगा कर चेक किया जाता है कि कैसे Result आएंगे इसलिए जो लोग कहते हैं कि ताज मेल वास्तू के हिसाब से नहीं है क्योंकि वो North में Heavy Structure है वो यहांपर Fail हो जाते है ताज मेल की जो Architecture है वो भारतिय है और हाँ वास्तू की हिसाब से है और हर चीज का ध्यान रखा गया है आप इसको और अच्छे से देखेंगे तो यहांपर दो तरीकी की Open Spaces आते हैं पहला Open Space आता है पहला Open Space आता है यहांपर इस जगे पर यह पहला Open Space हमें देखने को मिलता है यह Open Space एग्जेक्टली ताज मेल का नहीं है ताज मेल की बाहर के दरवाजों का है ताज मेल जा मेन गेट माना जाता है यह बना इस गेट को कहा जाता है मेन दा ग्रेटर गेट और भी कोई उसके नाम हो सकते है मेरी समझ में जो आया उसको कहा गया ग्रेटर गेट इस ग्रेटर गेट से यहां पर एंट्री होती है एक गेट यहां है एक गेट यहां है और यह रहा आपका Tourist Point दमेन ताज मेल जब आप यह देखेंगे इन चारों ही गेट को सही एंट्रेंस के पद्र पर बनाया गया अभी जो ग्रेट लगी हुई है वो इसको मिला कर लगी है अजर आप अच्छे से इस बात को देख सकते हैं इसको मिला कर लगी जब आप ग्रेट सिर्फ यहां पर करेंगे तब आपको समझ में आएगा कि यह सेंटर एग्जेक्ट सेंटर से मैच होगा जहां पर वो फांटेन है जहां से वो नीचे से यमना जा रही है एक प्रतिबिम बना रखा है और जो लोग यह बोलते हैं कि सेंटर खाली होना चाहिए उनको फिर इस बात को समझानी चाहिए कि सेंटर हमेशा खाली नहीं रखना चाहिए उसमें कुछ ना कुछ समान होना बहुत ज़्यादा जरूरी है चाहे वो टॉम की बात करी जाए तो टॉम का सेंटर बहुत हाइटेड है और यहां भी जो सेंटर है उसको उन्होंने फिल करके रखा है और फिर आप जो यह एंटरंस देखते हैं यह निकल के आती हैं मेजरली S4 की और थोड़ी सी S5 की भी जब आप S5 की एंटरंस देखते हैं अच्छे नहीं मिले इस प्रॉपर्टी को कभी भी डारेक्टली ग्रहने के लिए यूज नहीं किया गया यह सिर्फ और सिरफ एक अट्रेक्शन के पॉइंट से ही बना गया और सिरफ उसी पॉइंट से ही लोगों के काम है कोई यहां पर रहा नहीं किसी ने इसको यूज नहीं किया और फिर उसके बाद जिन्होंने इसको बनवाया उनको दूर भी दुनिया से बहुत हट कर माना भी गया और कई हद तक यह भी देखा गया कि लोग उनसे दूर हो चुके हैं जो भी उन्होंने लेबर के साथ में किया दाट वस नॉट राइट अब उसके बाद जब आप देखते हो दूसरी एंटरंस ही कलती है डब्ली फॉर और डब्ली फाइफ की यहां पर डब्ली फाइफ है जैसे ही सेंटर यहां पर आएगा यहां पर पूरी सड़कें बनी हुई है और यह पूरा उन्होंने पद बना रखे है इन 16 इक्वल इक्वल गार्डंस में ताज महल को डिवाइड किया गया है ताकि उसका बास तो सही रहे यह बात रही सिर्फ और सिरफ एंटरंस की जो सही है म्यूजियम को दिया गया नौर्थ-नौर्थ-वेस्ट में ताकि वो अपने आप में एक अलग अट्रैक्शन का कारक बने जो टॉयलेट्स हैं वो साउथ-सौथ-वेस्ट के अंदर दी गई और साथ-साथ में एक जगहे पर देखने को मिलती है और आपको बहुत अच्छे प्रेणाम देती है रेस्ट इसके अंदर बहुत सारी बातों का ध्यान रखा गया चाहे वो कब कितनी हाइट देनी हैं कैसे लोग बहार जाएंगे कहां से लोग अंदर आएंगे कैसे वो एक छवी बनेगी हर चीज का बारिक water fountains हैं कहां पर बाकी का जो heaviness है जो मैं अपने advance course में अक्सर बात करता हूं कि आस पास की जगह को देखकर जिनों को बनाएं तो जब आप ताजमर की बात करते हैं तो जो खुद का किला है राजा का जो सबसे बड़ी वहां की दरूर है वो सारा का सारा south में और southwest के अंदर इसी तरीके से entrance, toilet, locations और जितनी भी चीज़ें यहां पर हैं बुखू भी वास्तू के हिसाब से बनाई गई और इसको वास्तू perfect बनाने के बाद एक attraction का कारक माना गया अब जो भी उसमें changes होंगे उसके कारण आपको ill effects देखने को future में मिल सकते हैं बहुत बहुत धन्यावा प्यार, अभार, प्यार, फिर से एक नहीं case study के साथ में बहुत जल्द में रूँआ, thank you and lots of love.